संतन सूक में आने वाली बादा साई पूजन से दूर की जा सकती है आंगन में बच्चे की किलकारी सुनने के लिए ये उपाय करे कई जोतिशी मानते हैं कि संतन सूक ना मिल पाने पर साई बबा की उपासना फलदाई है अगर पास ब्रोषपति वार तक कुछ उपाय किये जाए तो उसके अद्बूत परिना मिलते हैं ब्रोषपति और संतन जोतिश में ब्रोषपति को संतन का कारण माना जाता है ब्रोषपति की उपासना से इस समस्या से चुटकारा पाया जा सकता है या ब्रोहस्पति वार के दिन किसी गुरू की उपसना से भी फायदा होता है साई देंगे वर्दान तो बनेगा काम साई बाबा भगवां का रूप भी है और गुरू भी माने जाते है गुरू होने के कारण ब्रोहस्पति की समस्याओं में इनकी उपसना अद्बूत परिनाम देती है इनकी पोजा से उत्तम संतान की प्राप्ति होती है कुछ उपाय भी कारगर है पर उने अपनी समस्या के अनुरूप ही करना चाहिए अगर मेडिकल कारण बन रहे हो बाधा साई बाबा के चरन चिन लाए या मंदिर जाए साई बाबा के चरनों में पिले फुलों की माला रख दे माला रखने के बाद उनके चरनों में मनोकामना कहे गरीबो में केले बाटे ये प्रयोक पाज ब्रुवस्पतिवार करे बिना किसी कारण आ रही हो बादा घर में साई बाबा की मूर्ती की स्तापना करे या साई बाबा के मंदिर जाए साई बाबा की साथ बार परिक्रमा करे और अपनी मनो कामना मनी मन दोराते रहे फिर साई ब पर चंदं के सुगंद वाली अगर्वत्तिया जलाए ये प्रयोक पाज ब्रुहस पतिवार तक पिले कपड़े पहन कर करे ब्रुहस पतिवार अवश्य करे साई की पुजा सुबस नान करके पुजा का संकल पले उनके समक्ष घी का एक मुखी दिपक जलाए साई बाबा को पिले फूल अरपित करे गुर चने का भोग लगाए इसके बाद साई चरित्र का पाट करे या उनके मंत्रों का जाप करे शाम को दोबारा साई बाबा की पुजा और आर्ति कर उने हलवा पूरी का भोग लगाए प्रसात को सब में बाटे बच्चो को जरूर दे इस प्रयोक के पूरे हो जाने के बाद इसका समापन भी खास तरीके से किया जाता है पाच्वे ब्रुवस पतिवार को इस प्रयोक का समापन करे प्रातकल साई बाबा को पिले वस्र और पिले फल अरपित करे, प्रसाद में हलवा पूरी चड़ाए, साई चरितिया साई मंत्र का जाप करे, बच्चों को बुला कर उन्हें प्रसाद किलाए और उपहार दे, साई बाबा को अरपित किया हुआ पिला वसर अपने पास सुरक्षित रखे, जोतीशी कहते हैं कि ये पैनल को सब्सक्राइब करके वे लाइकों को जरूर प्रेस करें